Hello everyone, good morning to all. I am Pooja और आज हम डिस्कस करने वाले हैं मंडे एंड ट्यूसडे दो दिनों के Current Affairs को। तो काफ़ी कुछ न्यूज़ है, नए टर्म्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे फिश किल क्या होता है, ये क्या टर्मिनोलॉजी है वो हम यहाँ पर देखेंगे और कुछ अवार्ड्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात शुरू करेंगे स्पोर्ट्स सेक्शन से। आज हम पर्सन इन न्यूज़ से डिस्कशन नहीं करने वाले हैं, हम स्पोर्ट्स सेक्शन से बात करने वाले हैं क्योंकि कई सारी चीज़ें यहाँ पर हमको खेल से रिलेटेड डिस्कस करनी है। ओके, सो स्टार्ट करेंगे हम nineteen and twenty of June के Current Affairs के बारे में। अगर आज के क्लास का PDF आपको लेना है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम से आप सीए का PDF डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, अगर सेशन पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। वीडियो के एंड में क्वेश्चन ऑफ द डे भी होगा जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। सो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेज। देखिएगा नाइनटीन्थ ऑफ जून को हमने सेलिब्रेट किया वर्ल्ड सिकल सेल डे। अब सिकल सेल क्या होती है, तो जनरली आप लोगों ने सुना होगा कि हमारा जो ब्लड होता है उसमें आपको तीन सेल पाई जाती हैं। कौन कौन सी? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और आपका प्लेटलेट्स। तो यहाँ पे जो आपका आरबीसी मतलब रेड ब्लड सेल है, जिसको हम एरिथ्रोसाइट भी बोलते हैं, वो लगातार आप यहाँ पे देखेंगे गोलाकार होती हैं, मतलब राउंड शेप की या स्फेरिकल शेप की आपको रेड ब्लड सेल देखने को मिलती हैं। और इनमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है जो कि ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करता है। लेकिन कई बार कुछ जेनेटिक बीमारी के कारण जब रेड ब्लड सेल कुछ इस तरीके से हंसिए के आकार का या सिकल के शेप का हो जाता है, इसे हम सिकल सेल एनीमिया भी कहते हैं। तो इसी दिन के बारे में लोगों को अवेयरनेस दिलाने के लिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया था 2008 में, और फिर 2009 में हमने इस दिन को सेलिब्रेट करना शुरू किया। वर्ल्ड सिकल डिसीज डे जो कि एक जेनेटिक डिसीज है जो कि पेरेंट्स से बच्चों में ट्रांसफर होती है और, और भी कई रीजंस होते हैं, जिसमें थीम आप देखेंगे building and strengthening global sickle cell communities, formalising newborn screening and knowing your sickle cell disease status. ये इस साल की थीम थी। तो याद रखना है 19 जून, नाइनटीन्थ ऑफ जून को हमने world sickle cell day celebrate किया। वहीं ट्वेंटीथ ऑफ जून को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं वर्ल्ड रिफ्यूजी डे। तो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे हर साल हम 20 जून को, ट्वेंटीथ ऑफ जून को सेलिब्रेट करते हैं। और इस साल थीम देखेंगे आप hope away from home. Hope away from home इस साल की थीम है, बड़ी आसान सी थीम है, याद रखना आसान है। अब बात करते हैं कुछ स्पोर्ट्स की न्यूज़ पे। सबसे पहले मैंने कुछ दिन पहले आपको बताया था कि 12 साल के बाद, 12 इयर्स के बाद भारत चेन्नई तमिलनाडु में जो है वर्ल्ड स्क्वॉश चैंपियनशिप हो रही थी। ये चैंपियनशिप 13 से लेकर सेवनटीन ऑफ जून के बीच में हुई और फाइनली इसके रिजल्ट आ चुके हैं। फाइनल जो मैच खेला गया था वो इजिप्ट और मलेशिया के बीच में खेला गया था, जिसमें इजिप्ट की जीत हुई है और मलेशिया की हार हुई है। सो इजिप्ट वॉन World squash championship after defeating Malaysia, इसने मलेशिया को डिफीट किया है। और यहाँ पे देखेंगे कि मतलब अगर गोल्ड मेडल देखोगे तो इजिप्ट को मिला है, वहीं सिल्वर मेडल किसको मिलेगा, मलेशिया को मिलेगा। और जापान और भारत, भारत जो कि होस्ट कंट्री भी है, दोनों ने साथ में ब्रोंज मेडल हासिल किया है, मतलब थर्ड प्लेस को होल्ड कर रहे हैं इंडिया और जापान। यहाँ पे इंडिया को डिफीट किया था किसने, मलेशिया ने, ठीक है। और यहाँ पर जब लास्ट टाइम ये वर्ल्ड स्क्वैश चैंपियनशिप हुई थी 2011 में, तब भी इस टाइटल को किसने जीता था, इजिप्ट ने ही जीता था। नेक्स्ट बात करेंगे world, sorry first women's kabaddi league inaugurated in Dubai. तो पहली बार कबड्डी लीग होने जा रही है। जैसे आईपीएल होती है, इंडियन प्रीमियर लीग, उसमें कई सारी टीम्स होती हैं भारत की और अलग-अलग प्लेयर्स की टीम्स होती हैं, अलग-अलग उनके नाम होते हैं, किसी का नाम मुंबई इंडियंस है तो किसी का नाम राजस्थान रॉयल्स है, एटसेट्रा। तो वैसे ही यहाँ पे इसी तरीके से टीम बनाई जाएंगी, ठीक है। और इन टीम्स के अलग-अलग नाम होंगे, जैसे कि दिल्ली डायनामाइट्स है, Gujarat angel, great Maratha, Haryana hustler, Punjab panther, Rajasthan rider, इस तरीके से टीम्स के अलग-अलग नाम होंगे। तो ये सारी टीम पार्टिसिपेट करने वाली है कबड्डी लीग में, और ये पहला एडिशन है जो कि किया जा रहा है कहाँ पर, दुबई में। इसकी शुरुआत हो गई है सिक्सटीन्थ ऑफ जून से। तो first edition of India, first ever women's kabaddi league has been started in Dubai on June 16। यहाँ पे पहली बार women's kabaddi player across the India अलग-अलग स्टेट से सारे प्लेयर्स यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे। टोटल आठ टीम, एट टीम्स यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे, मतलब 96 प्लेयर्स यहाँ पे पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और जो भी टीम जीतेगी उसको 1 करोड़ रुपीज, 1 करोड़ रुपए प्राइज मनी दी जाएगी। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं इंटरकॉन्टिनेंटल कप के बारे में। तो recently football Hero Intercontinental Cup conclude हुआ है, भारत में ही ख़त्म हुआ है। और फाइनल जो मैच खेला गया था वो इंडिया और लेबनान के बीच में खेला गया था और इंडिया इसमें मैच में जीत गया है। आप यहाँ पे सुनील छेत्री को भी देख सकते हैं जो कि हमारे फुटबॉल टीम के कप्तान हैं। पूरी न्यूज़ को हम डिस्कस करते हैं। India men senior football team wins Intercontinental Cup 2023। तो जो हमारा कलिंगा स्टेडियम है भुवनेश्वर, वहां पर फाइनल मैच खेला गया था इंटरनेशनल, सॉरी, इंटरकॉन्टिनेंटल कप का। और हमारी जो मेन सीनियर फुटबॉल टीम है उसने लेबनान को यहाँ पे डिफीट किया है और इस टाइटल को, इस कप को उठाया है। सुनील छेत्री जो थे वो हमारी टीम के कप्तान थे। इंडिया का ये सेकेंड टाइटल है। इसके पहले 2018 में इंटर, इंटरकॉन्टिनेंटल कप का टाइटल भारत ने जीता था, 2019 में कोरिया ने जीता था। ठीक है, अब सुनील छेत्री के बारे में बात करते हैं तो इस मैच में सुनील छेत्री ने 87th नंबर का इंटरनेशनल गोल किया है सुनील छेत्री की अगर हम पोजीशन देखते हैं तो ये वर्ल्ड के थर्ड हाईएस्ट गोल स्कोरर हैं। फर्स्ट नंबर पे रोनाल्डो आते हैं, सेकंड नंबर पे मेसी आते हैं और थर्ड नंबर पे सुनील छेत्री का नंबर है। तो हमारे लिए बड़ी प्राउड की बात है कि हमारी कंट्री के फुटबॉलर सुनील छेत्री वर्ल्ड के थर्ड नंबर के टॉप गोल स्कोरर हैं। तो इंडिया की मेन सीनियर फुटबॉल टीम ने intercontinental Hero intercontinental cup जीता है, लेबनान को हराया है, फाइनल कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में खेला गया। ये सेकेंड टाइटल है था भारत का, 2018 में भी भारत ने इस टाइटल को जीता था। ये बात हम सभी को पता है कि थर्टी सेवन्थ नंबर के नेशनल गेम्स कहाँ होने हैं, गोवा में होने हैं। और ये गोवा के सीएम आपको देखने को मिल रहे हैं डॉक्टर प्रमोद सावंत। इन्होंने रिसेंटली जो मैस्कट या फिर शुभांकर होता है उसको इनॉग्रेट किया है, लॉन्च किया है। Okay, so Goa chief minister Pramod Sawant launches mascot for upcoming thirty seventh national game. और ये जो मैस्कट है इसको लॉन्च किया गया है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम में और मैस्कट का नाम है मोगा। ये जो शुभांकर इसका नाम क्या है, मोगा। और मोगा एक बाइसन है जो कि रिप्रेजेंट करता है गोवा की आइडेंटिटी को। ठीक है, इसके अलावा जो सेरेमनी थी इसमें पीटी उषा और एमसी मैरी कॉम भी शामिल हुई थी। नेक्स्ट बात करेंगे इंडोनेशिया ओपन के बारे में। सो इंडोनेशिया ओपन 2023 जो कि थर्टीन ऑफ जून से एटीन ऑफ जून के बीच में चल रहे थे, जकार्ता इंडोनेशिया में फाइनली कंक्लूड हो चुके हैं। और यहाँ पे डबल इवेंट में या डुओ या फिर मिक्स्ड इवेंट में आप देखेंगे इंडिया के सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने इंडोनेशिया ओपन टाइटल को जीता है और ये पहला इंडियन प्लेयर बन गया है जिसने सुपर थाउजेंड इवेंट अपने नाम किया है। ठीक है, तो इंडिया के सेटलर है, डुओ एक जोड़ी है सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की। इन्होंने मलेशिया के अरोन चिया और शो वुई युक को हराया है और Indonesia open men's double title अपने नाम किया जकार्ता इंडोनेशिया में। ये पहला डुओ बन गया है भारत का, ये पहला डबल पेयर है भारत का जिसने सुपर थाउजेंड इवेंट जीता है। तो ये हमारे कुछ स्पोर्ट्स रिलेटेड न्यूज़ थी। अब हम अवार्ड्स और पर्सन्स को देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं गीता प्रेस के बारे में। आप लोगों ने सुना होगा गोरखपुर में रन होती है, 1923 से रन हो रही है और बहुत सारी बुक्स को ये लोग पब्लिश करते हैं, श्रीमद् भगवत गीता और जैसी कई सारी बुक्स को इन्होंने पब्लिश किया है और मार्केट इनका बहुत बड़ा है, गीता प्रेस ट्रस्ट। तो इसे यहाँ पर आप देखेंगे गांधी पीस प्राइज दिया गया है। बेसिकली एक जूरी बनाई गई थी जिसको हेड कर रहे थे खुद प्राइम मिनिस्टर मोदी, और जो भी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूट क्या करता है, social economic and political transform करने की कोशिश करता है, वो भी किस तरीके से, नॉन वायलेंस तरीके से, गांधीयन मेथड से, तो उन्हें ये गांधी पीस प्राइज दिया जाता है। ठीक है, गांधी पीस प्राइज की शुरुआत 1995 मतलब उन्नीस में की गई थी, जब महात्मा गांधी जी की हम वन ट्वेंटी फिफ्थ नंबर की बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे थे। और इसमें जो प्राइज मनी होती है वो वन सी आर की, मतलब एक करोड़ रुपए की प्राइज मनी होती है। ऐसा नहीं है एक इंडिविजुअल व्यक्ति, ऑर्गेनाइजेशन, इंस्टीट्यूट या किसी कंपनी को भी ये अवार्ड दिया जा सकता है जो कि भी, जो भी पीस के फील्ड में गांधी विचारधारा से काम करते हैं। जैसे कि शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के, इनको 2020 में गांधी पीस प्राइज़ दिया गया था। तो इस साल का जो गांधी प्राइज़ है, गांधी पीस प्राइज़ इस साल मतलब 2021 के बारे में बात हो रही है, 2021 का गांधी पीस प्राइज़ दिया गया है गीता प्रेस गोरखपुर को, क्योंकि इन्होंने social economic and political transformation किए हैं नॉन वायलेंस तरीके से, गांधीयन मेथड से। ओके, नेक्स्ट है RBI, reserve bank of India ने रीअपॉइंट किया है पी वासुदेवन को as a MD and CEO of Equitas small finance bank. तो वापस से इक्विटास स्मॉल फाइनेंस BANK के मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ बन गए हैं पी वासुदेवन। इनका जो टेन्योर होगा वो तीन साल का होगा, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई से लेके 2023 से लेके 2026 तक इनका टेन्योर रहने वाला है। अभी जो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस BANK है इसका हेड ऑफिस चेन्नई में है और ये आरबीआई ने इसको लाइसेंस जो है वो 2016 में लाइसेंस दिया था। ठीक है, अगली जो अपॉइंटमेंट है वो है एक्सिस BANK. हमारे आरबीआई के former director general, sorry deputy governor, I am sorry, DG का मतलब यहाँ पे डिप्टी गवर्नर से है। तो हमारे आरबीआई के डिप्टी गवर्नर जो कि 2016 से लेकर 2020 तक आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में काम कर रहे थे। आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं कि जो आरबीआई होता है उसमें एक गवर्नर होता है और उसकी मदद करने के लिए चार डिप्टी गवर्नर भी होते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एन एस विश्वनाथन के बारे में। इन्हें नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बनाया गया है एक्सिस BANK का। एक्सिस BANK जो है वो थर्ड लार्जेस्ट, इंडिया की third largest private sector bank है और इसी BANK के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन तीन साल के लिए for the period of three years non executive chairman बने हैं एन एस विश्वनाथन। इनका जो टेन्योर है, मतलब इनका जो अपॉइंटमेंट इफेक्ट में आएगा वो अक्टूबर से इफेक्ट में आएगा। आरबीआई ने इनकी अपॉइंटमेंट की है और ये आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में काम कर चुके हैं 2016 से लेकर 2020 तक। ठीक है, अच्छा अब ये कौन है? अरुंधति रॉय हैं। इनकी आप लोग ने कई सारी बुक्स पढ़ी होंगी, देखी होंगी या सुनी होंगी, चर्चा में हमेशा बनी रहती हैं। इन्हें फोर्टी फिफ्थ नंबर का यूरोपियन ऐसे प्राइज दिया, essay prize life time achievement award दिया जा रहा है। आइए हम पूरी बात करते हैं और इनका जो ऐसे था वो था आज़ादी। ठीक है, so Arundhati Roy wins forty fifth European essay prize for Azadi life time achievement category में। और इसका जो फ्रां-, फ्रेंच ट्रांसलेशन है वो है लिबर्टी, फासिज्म एंड फिक्शन। ठीक है, 12 सितंबर को लुसाने में ये अवार्ड इन्हें दिया जाएगा। अरुंधति रॉय इसके अलावा environment, globalisation, climate, caste and language पे भी डिस्कशन करेंगे। तो इनके ऐसे का नाम जिसके लिए अवार्ड मिल रहा है वो है आज़ादी।
नेक्स्ट बात करते हैं और आज के सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ पे हम डिस्कशन करेंगे। हम बात करने वाले हैं रॉ के बारे में। रॉ क्या है? रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है। रॉ के नए चीफ अपॉइंट हुए हैं रवि सिन्हा, जो कि एक छत्तीसगढ़ कैडर के IPS ऑफिसर हैं। तो रवि सिन्हा को सिलेक्ट किया गया है next chief of research and analysis wing, मतलब रॉ, और ये रिप्लेस करने वाले हैं सामंत कुमार गोयल को। सामंत कुमार गोयल जी का टेन्योर जो है वो थर्टीथ ऑफ जून को कंप्लीट होने वाला है। उसकी ज-, अब उनकी जगह जो है वो रवि सिन्हा लेंगे। अभी रवि सिन्हा क्या कर रहा है, तो रवि सिन्हा प्रेजेंट में स्पेशल सेक्रेटरी हैं कैबिनेट सेक्रेटरीट में। अगर हम रॉ के बारे में बात करते हैं तो रॉ एक हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी है, ठीक है। इसका प्राइमरी फंक्शन जो फॉरेन इंटेलिजेंस है उसको कलेक्ट करना होता है और उसके हिसाब से फिर इंडियन गवर्नमेंट हमारी डिफेंस फोर्सेस जो है वो प्लान बनाने का काम करती है। 1968 में इस बॉडी का फॉर्मेशन न्यू दिल्ली में किया था और फाउंडर थे R N R N Kao and Indira Gandhi. Next person जो न्यूज़ में है उनका नाम है डैनियल एल्सबर्ग। ये एक विसल ब्लोअर है। आप लोग ने कई तरीके के, जैसे कि कोई भी क्राइम होता है, कोई स्कैम होता है और जिसमें बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस भी इन्वॉल्व होते हैं, तो इन स्कैम को उजागर करने वाला, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला जो मुखबिर होता है उसे ही हम विसल ब्लोअर कहते हैं। तो इन्होंने पेंटागन पेपर को लीक किया था। अब ये जो पेंटागन पेपर क्या है, तो पेंटागन पेपर जब वियतनामी वॉर हुई थी तो उसमें इन्होंने एक्सपोज किया था विता-, अ, वियतनामी गवर्नमेंट को कि किस तरीके से इन्होंने करप्शन किए हैं और मेन, अ, मे-, मेन जो इनका रीज़न, मतलब जिसके कारण वॉर हो रही है, तो ये पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के कारण ही वियतनाम में वॉर हो रही है। जिसके बाद उस समय के जो वियतनाम के प्रेसिडेंट थे रिचर्ड निक्सन, उन्हें रेजिग्नेशन भी देना पड़ा था। तो इनकी डेथ हो गई है। तो हम बात कर रहे हैं डैनियल एल्सबर्ग के बारे में, जो कि एक विसल ब्लोअर थे जिन्होंने पेंटागन पेपर को लीक किया था। इनकी डेथ 92 की एज में हो गई है और ये कंसल्टेंट भी थे वियतनामी गवर्नमेंट में। नेक्स्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक पैनल सेटअप किया गया है to recommend reform in arbitration law. अब देखिएगा हमारे जो COURT है, चाहे वो हाई COURT हो, डिस्ट्रिक्ट COURT हो या सुप्रीम COURT हो, उस पर काफ़ी ज़्यादा बर्डन है। तो अब इन बर्डन को कैसे सॉल्व किया जा सके, किस तरीके से हम इजी, जल्दी से जल्दी जो है वो वर्डिक्ट दे सकें और सही समय पे जस्टिस प्रोवाइड किया जा सके। तो इसलिए यहाँ पर department of legal affairs under the union ministry of law, इन्होंने एक पैनल बनाया है for reform in the arbitration and conciliation act में, जिससे रिड्यूस हो सकेगा बर्डन ऑन COURT. और इस कमेटी के जो हेड होंगे वो लॉ, फॉर्मर लॉ सेक्रेटरी, पूर्व हमारे लॉ सचिव टी के विश्वनाथन होंगे। इसके अलावा कई और मेंबर होंगे, लेकिन आपको बस हेड का नाम याद रखना है, टी के विश्वनाथन।
नेक्स्ट बात करेंगे Embassy of India Kuwait and UN Habitat is jointly organise beach cleaning event. अच्छा, यहाँ पे देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कॉप 28 में अनाउंस किया था अबाउट द लाइफ मिशन, मतलब लाइफ टाइम फॉर एनवायरनमेंट के लिए। इसका मकसद यही था कि यूथ को भी इंगेज करना, कि वो भी छोटे-छोटे कंट्रीब्यूट करें हमारे क्लाइमेट चेंज से फाइट करने के लिए। तो यहाँ पर जो एम्बेसी ऑफ इंडिया है कुवैत में, मतलब कुवैत में जो भारत की एम्बेसी है, उसने और यूएन हैबिटेट ने मिशन लाइफ के अंतर्गत बीच क्लीनिंग कैंपेन को रन किया था, जिससे लोगों को और कम्युनिटी को एनवायरनमेंट अवेयरनेस के बारे में बताया जा सके। नेक्स्ट है आईएनएस वागीर। अब देखिएगा ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून आने वाला है और ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून बहुत इंपॉर्टेंट डे है हमारे लिए, क्योंकि इस दिन हम सेलिब्रेट करते हैं इंटरनेशनल योगा डे। अब इस इंटरनेशनल योगा डे में तो प्राइम मिनिस्टर मोदी होंगे अमेरिका में, तो वहाँ पे जो कंडीशंस होंगी, जो भी सेलिब्रेशन होगा वो हम तभी डिस्कस करेंगे। अब हम चाहते हैं कि जितने भी हमारे 121 कंट्रीज हैं जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस के हिस्से आते हैं, मतलब सभी को इंपॉर्टेंस हमें बताना है अबाउट द योगास, तो अलग-अलग कैटेगरी, अलग-अलग एरियाज में जो है हमारे डिप्लोमेट्स जाते हैं और योगा डे को कंडक्ट कराते हैं। तो आईएनएस वागीर भेजा गया है कहाँ पे, कोलंबो में, जो कि 19 से लेकर ट्वेंटी ऑफ जून तक कहाँ रहेगा, कोलंबो में रहेगा। और जो 9th नंबर का इंटरनेशनल डे ऑफ योगा है वो वहाँ पर सेलिब्रेट किया जाएगा और इसकी थीम रखी गई है ग्लोबल ओशियन रिंग। और इसको लीड कर रहे हैं, मतलब आईएनएस वागीर को लेकर कौन गया है, एडमिरल सुरेश दी सेल्वा लेके गए हैं। इसके अलावा कोलंबो के जो बच्चे हैं, चिल्ड्रन और विजिटर हैं, वो भी इस सबमरीन को आके विजिट कर सकते हैं। नेक्स्ट है which state government has recently to set up prison as a सुधार गृह या फिर रिफॉर्म होम्स। तो किस सरकार ने जेलों को सुधार गृह के रूप में स्थापित किया है, तो आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो रिसेंटली देखिएगा एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक एक्ट पास किया था which is a model prison act 2023। इसके अंतर्गत हमारा मकसद, मकसद था कि जो हमारे प्रिजनर्स हैं, जो जेल में बंद हुए कैदी हैं, उनके जीवन में आप क्या रिफॉर्म कर रहे हो और रिहैब सेंटर्स उनके लिए बनाना, जिससे वो उन, उनमें सुधार आ सके और फिर जब वो जेल से बाहर आए तो हम सभी लोगों के साथ अपनी ज़िंदगी को अच्छे से गुजार सकें। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे जो हमारा एक्ट चले आ रहे हैं उनको रिफॉर्म करने की बात की गई थी। तो इसी एक्ट के अंतर्गत जो हमारे चीफ मिनिस्टर है उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ, उन्होंने डिसाइड किया है कि जो हमारे प्रिजन रिफॉर्म है उसके अंतर्गत हम सुधार गृह स्थापित करेंगे। Assam launch a portal to check illegal cattle transportation. तो रिसेंटली असम के animal husbandry and veterinary department के द्वारा एक वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है, एक वेबसाइट को भी लॉन्च किया गया है for trans cattle transportation during a programme held in a Guwahati, जिससे इलीगल जो ट्रांसपोर्टेशन होता है कैटल का, मवेशियों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता है, उनको बेच, बेच भी दिया जाता है, तो इस पे रेगुलेट करने के लिए तो जो फार्मर्स होते हैं और जो कैटल ट्रेडर होते हैं जो कि लीगल हैं, वो वेबसाइट पे, असम गवर्नमेंट की वेबसाइट पे लॉगिन करेंगे, उसके बाद परमिट लेंगे और उसके बाद वो कैटल को ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। बेसिकली सारे कार्यक्रम असम कैटल प्रिजर्वेशन एक्ट 2021 के अंतर्गत किए जा रहे हैं। नेक्स्ट है NITI Aayog and United Nation के द्वारा एक एग्रीमेंट साइन किया गया है। क्या है agreement? Government of India United Nation Sustainable Development Corporation Framework 2023-27। तो भारत भी चाहता है कि उसका एसडीजी मतलब जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की तरफ हम बढ़ें, जो भी उसके पॉइंट्स हैं हम उनको कवर करें, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे यूनाइटेड नेशन के साथ नीति आयोग ने एक फ्रेमवर्क तैयार किया है, साइन किया है 2023 से लेकर 27 तक, जिसके चार बेसिक पिलर्स होंगे, एजेंडाज होंगे, people, prosperity, planet and the participation. और इन चार पैरामीटर के अंदर छह हाईलाइट फोकस एरिया होंगे, nutrition and food security, wellbeing, health, education, economic growth, empowering people, community and institution. Okay, next बात करते हैं इंडिया का मेटावर्स प्लेटफॉर्म जिसका नाम है Bharat Meta receive global recognition. देखिएगा एक इवेंट हो रहा है जिसका नाम है वीवा टेक। इवेंट का नाम क्या है? वीवा टेक। वीवा टेक क्या है? तो वीवा टेक यूरोप का largest annual technology and startup gathering programme है, जिसमें भारत का पेवेलियन भी लग रहा है, मतलब इंडिया की दुकान भी लग रही है, इंडियन पेविलियन भी इसमें आ रहा है वीवा टेक में। और इसमें डेमोन्स्ट्रेट किया जाएगा किया डॉट ए आई के द्वारा तैयार किया गया मेटावर्स भारत मेटा। और ये इंडिया का इस तरीके का पहला ये मतलब कोई स्टार्टअप या कोई मेटावर्स प्लेटफॉर्म जो है वीवा टेक में पार्टिसिपेट कर रहा है, जो कि पेरिस में आयोजित होने वाली है। और ये जो भारत मेटा है ये ऑफर करता है अलग-अलग केसेस में banking, commerce, culture etcetera field में ये काम करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम एक छोटे से चंद्रमा के बारे में जो कि शनि ग्रह मतलब सैटर्न का है। हम बात कर रहे हैं इंसेलेडस के बारे में। तो नासा का जो कसीनी स्पेसक्राफ्ट है उसने रिसेंटली पता लगाया है कि सैटर्न का जो मून है ना इंसेलेडस, उसमें फॉस्फोरस है। अब फॉस्फोरस बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आपको मैं बता दूं कि हमारा जो डीएनए होता है, हमारा जो डीएनए होता है उसमें भी फॉस्फोरस होता है, हमारे जो टूथ हैं, हमारे जो बोन्स हैं उनमें भी फॉस्फोरस होता है। मतलब फॉस्फोरस की प्रेजेंस होना मतलब लाइफ की प्रेजेंस होना, मतलब जहाँ पे फॉस्फोरस आपको मिल रहा है तो वहां पे कहीं ना कहीं आगे जाके आपको जीवन भी संभव हो सकता है, ऐसा अनुमान होता है। तो नासा के कैसिनी स्पेसक्राफ्ट ने सैटर्न के इस चंद्रमा पे फॉस्फोरस का पता लगाया है और ये second nearest of the major regular moon है सैटर्न का और ब्राइटेस्ट भी है। इसकी डिस्कवरी 1789 में एक इंग्लिश एस्ट्रोनॉमर विलियम हर्शेल ने की थी, ठीक है, और ग्रीक मैथोलॉजी के नाम पर इसका नाम एनसेलेडस रखा है। अब यहाँ पे जो ओशियन है, वहाँ पे जो सैटर्न का मून है वहाँ पे ओशियन है, तो ओशियन की जो क्रस्ट है ना वहाँ पे फॉस्फोरस का पता लगाया है, जो कि बहुत चमक भी रहा था क्योंकि फॉस्फोरस तो चमकीला होता है। अभी जो कैसिनी स्पेसक्राफ्ट है इसको नासा ने 1997 में लॉन्च किया था और इस सैटर्न की ऑर्बिट में 2004 से 2017 तक घूम रहा था। लगभग 294 टाइम्स इसने चक्कर, चक्कर लगा लिए हैं, सर्कल कर लिया है सैटर्न का। इसने सैटर्न, सैटर्न का जो एटमॉस्फेयर है, उसकी जो रिंग है, उसकी स्टडी भी की, सैटर्न के डिफरेंट मून्स के बारे में स्टडी की। इसके अलावा जो इंसेलेडस है और टाइटन है और ऐसे कई छह और चंद्रमा है जिन पे इन्होंने सर्च की है कि यहाँ पर लाइफ पॉसिबल हो सकती है। नेक्स्ट है what is a fiscal अब यहाँ पे हुआ क्या है मैं आपको पहले बताती हूँ। ये देखो, ये अमेरिका है मैप में, यहाँ पर है टेक्सास, और टेक्सास यहाँ पे बाउंड्री शेयर करता है आपके कैरेबियन सी से, मतलब आपके समुद्र से बाउंड्री शेयर करता है। तो इनकी जो कोस्टल था, इनकी जो बीच था ना टेक्सास का, वहाँ पे बहुत बड़ी संख्या में बहुत सारी मछलियाँ मर गई और बीच पे आ गई। इस फिनोमिना को हमने बोला फिश किल। फिश किल का मतलब ये होता है कि जब पानी, समुद्र के पानी का टेम्परेचर इंक्रीज होता है और जब वार्म वाटर होता है तो वहाँ पर ऑक्सीजन जो डिजॉल्व है ना वो कम हो जाती है, मतलब पानी में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है। जब हमारे शरीर में, हमारे एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन की कमी होती है किसी बंद कमरे में, तो आपको सफोकेशन होने लगता है, ब्रीथ करने में प्रॉब्लम होती है। तो वो भी मछलियां हैं बेचारी, वो भी ब्रीथ करती हैं। तो पानी में जब ऑक्सीजन की कमी होगी, जब पानी में डिजॉल्व ऑक्सीजन कम हो गया, उसके बाद उनको भी सफोकेशन होने लगा, ब्रीथ करने में दिक्कत होने लगी और बहुत सारी मछलियां मर गई। इस फिनोमेना को हम फिश किल कहते हैं। Fish kill which occur when the low level of dissolve oxygen in the water cause suffocation of the fish. और बहुत सारी मछलियां जो है वो टेक्सास में आपको यहाँ पे इनके बीचेस पे देखने को मिलेंगी। इस फिनोमेना को हमने फिश किल नाम दिया है। तो फिश किल आपको समझ में आया एक क्या फिनोमेना है बेसिकली ये। ओके, अंत में बात करते हैं कुछ एमसीक्यू के बारे में। पहला क्वेश्चन है, Reuters Institute digital news report के अकॉर्डिंगली कौन सा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सबसे ट्रस्टेड मीडिया है? So answer is Doordarshan. Top achiever in the wind energy कौन है? तो राजस्थान है, गुजरात है, तमिलनाडु है। नेक्स्ट है, पालकी फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया, जहाँ पे जी ट्वेंटी गेस्ट ने भी पार्टिसिपेट किया था? सो आंसर है महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, जैन मैरिएट ये फर्स्ट फीमेल एनवॉय बनने जा रही हैं किस कंट्री में? तो यूके की है ये, पाकिस्तान में जा रही है, Islamabad, option D. Managing director of Indraprastha gas limited कौन बन गए हैं? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे कमल किशोर चतवाल। ठीक है, मास्टर रेसिडेंशियल रियल एस्टेट इस बुक के ऑथर कौन है? तो इस बुक के ऑथर है असविंदर सिंह। मई में लॉन्च हुई थी, पुरानी न्यूज़ है, बस क्वेश्चन ले लिया है, ठीक है, टेंशन मत लेना। चलो नेक्स्ट बात करते हैं, सेवनटीन्थ ऑफ जून को हमने एक डे सेलिब्रेट किया which is desertification and drought, world day to combat desertification and drought. ठीक है, इस दिन की थीम क्या थी? तो थीम है हर land her right. Okay, option D is the right answer. जो इंपॉर्टेंट डे छूट गया है उसको हम weekly CA में कवर कर लेंगे। Okay, this is the question of the day. Nahida Khan जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट लिया है, ये किस कंट्री की क्रिकेटर हैं? ऑप्शंस आर पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल या फिर साउथ अफ्रीका। जो भी आंसर होगा कमेंट में देना, रिप्लाई भी आपको वहीं पे मिल जाएगा। कल हम कुछ और नए टर्म्स इंट्रोड्यूस करेंगे इकोनॉमी के, कुछ और न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे कल। सो मिलते हैं कल, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Take care and bye bye.